नमस्कार दोस्तो देख्जाम है कर चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो लेक्चेर में हम लोग UPPCS Mains 2019 के Geography Optional Paper 2 को यहाँ पर हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं जो यहाँ पर questions पूछे गए थे 2019 जो recently अभी हुआ है 26 सितंबर 2020 में जो paper हुआ है उसमे कौन-कौन सी questions पूछे गए थे किस type के question थे और उनसका answer क्या हो सकता है सारा कुछ इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर analysis करेंगे लेकि जो questions है उसको analysis करने पाले दोस्तो यहाँ पर pattern देख लेते हैं तो जो paper है दोस्तों वो 2 section में divide होता है section A और section B हर एक section में 4-4 questions होते हैं यानि total 8 questions दिये होते हैं और उसमें से 5 questions हमें attempt करने होते हैं और 5 question 200 mark का होता है और 3 घंटे हमें time दिया होते हैं उसी में हमें attempt करने होते हैं और यहां पर at least 2 question है एक section से at least हमको attempt करने ही है यानि section A से 2 question जरूरे attempt करने है section B से भी 2 question हमें attempt करने है और total यहां पर 5 question attempt करने है और हर एक question जो है दोस्तों यहां पर 40 number का होता है ठीक है तोटल 200 नंबर का question होता है तीन घंटे में हमें attempt करने होते हैं यह रहा है दोस्तों यहाँ पर pattern अब हम लोग question देख लेते हैं जो 2019 में पुछा गया था पेपर 2 में जिगराफिक ओप्शन पेपर 2 में तो यहाँ पर पहला जो section A का जो पहला question है उसमें तीन सब question आप देख सकते हैं A, B, C तो A में यहाँ पर पुछा दोस्तों Explain the difference between North Indian and South Indian river system उत्तर भारत और दच्छिड भारत के नदी तंत्रे के बीच में बीच के अंतर को इसपरस्ट किजिए दोस्तों यहाँ पर just आपको rename कर दिया है कि Himalayan जो river system है Peninsular जो river system है उसके इसका difference आपको यहाँ पर पताना है ठीक है तो जो North Indian river system है Himalayan river system दोनों same है South Indian river system है और जो Peninsular river system है दोनों ही same है तो दोनों का बीच में यहाँ पर difference आपको पताना है तो difference दोस्तों आप बहुत सारे difference इसमें बता सकते हैं एक तो origin या river source की हिसाब से कि North Indian जो river system है वो हिमालियन से origin होते हैं Southern India जो river है वो हमारा western घाट से origin होता है इसकलाब एज की बात करें North Indian जो river है उनकी age कम है young age है जबकि Southern India की जो river है वो हमारा older age की है unacceptable लेज की बात करें तो नोर्थ इंडियन जो river है वो deep gorge valley क्रियेट करते हैं जबकि South Indian जो river है वो हमारा broad और shallow valley क्रियेट करते हैं यदि water की बात करें तो North Indian जो river है वो perennial in nature है 12 महिने वहाँ पर water flow होती रहती है Southern Indian जो water की बात करें seasonal in nature है ठीक है इसके लावा आप बात करें वेशिन की नॉअर्ध इंडियन जो रिवर सिस्टम है उनका वेशिन बहुत ही ब्राड होता है भीग होता है, Southern Indian के जो रिवर है उसकी बेसिन आप दे सकते हो कम होता है श notes compared to Northern Indian की रिवर system इसकलाओ, डील्ता के बाद करें, Northern Indian जो रिवर है वो बीग डील्ता create करते हैं और Southern Indian की जो रिवर हैं, वो हमारे smaller डील्ता create करते हैं या डेल्ता नहीं create करते हैं यह आप example देके इसको अच्छे से आप difference इसको बता सकते हैं यह हमने YouTube चैनल पे इसको अच्छे से हम लोग detail में study किया हुआ है तो पहला का आप B यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों B यहाँ पर पुछा दोस्तों critically describe the origin and mechanism of Indian monsoon इसको भी हम लोग discuss कर चुके हैं लेकिं यहाँ पर देख लेते हैं भारतिय मानसून की उत्पत्ति यहाँ प्रक्रिया का आलोचनात्मक वर्डन कीजिए तोस्तों origin and mechanism से related बहुत सारे theories हैं लेकिन यहाँ पर आपसे specific theories के बारे नहीं पुछा है यहाँ पर जनरल पुछा है कि origin and mechanism के Indian monsoon की origin and mechanism के बारे मता है और आलोचनात्मक वर्डन कीजिए इसका मतला आपको यहाँ पर recent जो theory है उसको आपको mention करना है तो recent theory में हम लोग देखे थे कि जो jet stream का भी रोल है IT CJET का भी रोल है हिमालेयन के भी रोल है ठीक है तो यह सारे रोल है इसके लावा हाँ हिमालेयन की रोल है इसके लावा देखोगे होने के बावजूद भी इतना कुछ theory होने के बावजूद भी अभी तक complete हमारा इंडियन मांसून की जो nature है origin है mechanism है उसको explain नहीं किया कर पाया है ठीक है तो इसको अलाचुन आते हैं कि यहाँ पर वडन आप कर सकते हैं इसको अच्छे से इसको भी दोस्तों हम लोग जो naturally grow होते हैं without human की help से तो natural vegetation में तीन टाइप की vegetation आते हैं एक आपको देख लेंगे स्रव ठीक है फिर grassland फिर forest लेकिं इंडिया में यहाँ पर दोस्तों स्रव और grassland बहुत ज्यादा extensive रूप में नहीं मिलते हैं इसलिए जनरली नेच्रल vegetation में हम लोग forest को यहाँ पर study करते हैं तो यहाँ पर different type की जो forest है उसको यहाँ पर mention करना है जैसे tropical, tropical rainforest, tropical deciduous forest, यहाँ पर thorny forest, ठीक है फिर tropical desert type वाली forest है या फिर mountainous forest, mangrove forest, सारे कुछ यहाँ पर आपको mention करना है फिर special distribution में बताना है यानि कि हर जगा जो natural vegetation है एक समान नहीं मिलते हैं इसका special variation होता है और यह dependent होती है हमारा generally rainfall पर ठीक है तिस सब कुछ यहाँ पर आपको यहाँ पर mention करना है तो अगला यहाँ पर दोस्तों दूसरा question है section A का ही देखले दूसरा में A by the government of India to preserve the wildlife वन ने जीव से आप क्या समझते हैं भारत सरकार के दोवारा वन ने जीव को संदच्चित करने के लिए क्या प्रयास किये गया है दोस्तों यहाँ पर वन ने जीव देखो जनरली यहाँ पर एक दो मीनिंग होता है वन ने जीव का तिसमें सब कुछ आते हैं जो human का interference नहीं होता है वो सारे जीव हमारे वन ने जीव में आते हैं जैसे natural vegetation भी वन ने जीव में आता है लेकिन जनरली वन ने जीव का मतलब हम समझते हैं कि यहाँ पर जो animals हैं जो human के help के बिना राते हैं उसको वोलते हैं वन ने जीव तो यहाँ पर जो forest में जो animals मिलेंगे जो micro organism मिलेंगे ठीक है जो birds मिलेंगे वो हमारे बंड नेजिव में आते हैं ठीक है इसको आप ऐसे समझा सकते हो इसके लाओ आप देखोगे तो government के द्वारा जो wildlife को प्रिजर्ब करने के लिए 1972 में एक एक्ट बनाए गया था wildlife protection ठीक है एक्ट 1972 उसके अंदर भी आप देखोगे national park बनाए गया है wildlife centuries बनाए गया है इसके लाओ बायो इसपे रिजर्ब बनाए गया है इसके लाओ एक scheduling भी मनाई गया है उसमें बहुत सारे जो species हैं उसको priority के हिसाब से वहाँ पर बोला गया है कि कौन सी species को आप मार सकते है कौन सा आप killing नहीं कर सकते हैं तो सारे कुछ यहाँ पर government ने effort लिया है इसको आप यहाँ पर mention कर सकते हैं दूस्तो दूसरा का B यहाँ पर है what are the objective behind creating biosphere reserve in India to what extent this objective has been achieved दूस्तो biosphere reserve करने के लिए जो objective है वो सिफ wildlife को यहाँ पर conserve करने के लिए नहीं है wildlife या animal यहाँ पर तो है ही इसके लाँ आप देखोगे यहाँ पर natural vegetation forest को भी conserve करने के लिए बनाए गया है इसके लाँ यहाँ यहाँ पर आप देखोगे जो tribal लोग की जो culture है उसको भी conserve करने के लिए यहाँ बनाए गया है इसके लाँ रिसर्च के लिए या बहुत सारे जो species को extension हो रहे है उसको रोकने के लिए यहाँ पर बायोस्पीर रिजर्व की अबजेक्टीव यहाँ बनाए गया था तो आप देखो कि इंडिया में ऐधिंग 18 बायोस्पीर रिजर्व है उसको यहाँ पर थोड़ा बुद मेंसन कर सकते हैं आप चाहे तो और यहाँ पर अबजेक्टीव क्या एचीब हो प साहिँ न मिला हुआ है फिर ट्राइबल की जो कल्चर है वह यहाँ पर शक्जस मिला हुआ है लेकिन यहाँ बहुत सारी जो लोर्व लां और ऑनिमल्य लेक्टीव का इक्स्तीन हो रहा है उसमें में सकसेस नहीं हए तो दोनों ही पहलूओं को यहां पे आप mention कर सकते हैं 2 के B में दोस्तो 2 के C में पुछा है कि water the causes of flood which zone of India is mostly affected by flood how it can be minimized दोस्तो recently अभी एक हफते भी नहीं हुए है साथ इसको हम लोग अच्छे से detail में study किये हुए है कि flood का जो causes है region क्या है हमारा बहुत ही थोड़े समय में बहुत ज़्यादा rainfall होता है और low lying area में flood हो जाता है ठीक है इसके लिए आप बहुत सकते हैं human cows भी है क्योंकि human के human दोरा भी यहां पे erosion होता है erosion यानि कि आप deforesters होता है उसके वाज़े से erosional बढ़ जाते हैं ठीक है आप काफे कुछ इसको लिख सकते हैं हम लोग बहुत ही डिटेल में इसको यूटूब में discuss किये हुए हैं बहुत ही easy question है ठीक है फिर यह होगा है दोस्तों दूसरा question अब यहां पे हम लोग चलते हैं तिसरा question section A में ही यहां पुछा है कि give an account of India population growth trend since 1901 AD 1901 SP से भारत की जन्सक्य प्रविर्दि की प्रविर्थियों की ब्यूरण कीजिए देश्तों यहां पे population growth trend की बात कर रहा है तो आप इसको categorize कर सकते हैं 1901 से 1921 के बीच में इसमें population देखोगे तो stagnant है यहां पे ना बढ़ी है ना ही घटी है इसको आप बोल सकते हो first stage आप demographic transition theory का जो first stage है 1901 से 1921 के बीच में even 1901 की जो population census होई थी उसमें population आप decrement देखने मिले है 0.31% का decrement देखने मिले थे population में ति हमारा period है 1901 से 1921 के बीच में stagnant period फिर आप 1921 से 1921 से आप 1951 के बीच में आप इसको categorize कर सकते हो इसमें आप बता सकते हो कि यहां पे steady growth हुआ है यानि बहुत ही rapid high growth नहीं हुआ है लेकि steady growth हुआ है 1921 से 1921 के बीच में लेकि 1951 से 1981 के बीच में rapid population ग्रोथ देखने को मिले है और 1981 से अभी कि आप बात करों के बीच में तो यहाँ पे rapid population growth तो देखने को मिले हैं लेकिन थोड़ा यहाँ decline भी trend देखने को मिल रहे हैं 1921 की बात की population को तो यहाँ पे कुछ ऐसा आप viewer देशकते हैं इस question में दोस्तों यहाँ पे 3 के B की बात करें तो पुछा है कि write a short note on rural settlement type in middle गंगा plane गंगा मद्ध गंगा मैदान में ग्रामिड अधिवासों की प्रकार पर संचिप note लिखें दोस्तों इस question को attempt करने से पले आपको पता होने जीए कि middle जो गंगा की plane है वो कहाँ पे है इसको आप map की सायदा से आप दर्साओगे तो ज़्यादा ही अच्छा होगा लेकिं यहाँ पे middle गंगा plane यहाँ पे मैं बताता हूँ कि eastern जो यूपी है actually गंगा जो plane है उसको तीन पार्ट में डिवाइट किया गया upper गंगा plane, middle और lower गंगा plane middle गंगा plane की आप बात करोगे तो eastern जो यूपी है और western जो बिहार है वो हमारा middle गंगा plane में आता है इसकी आप देखो कि rivers है तो वहाँ पे घागरा, ठीक है गंडक और कोसी और गंगा तो है ही आता है और यहाँ पे जो settlement होते है settlement वहाँ पे allowable जो morphology है जो वहाँ पे river की direction है या river की जो बोल सकते है river के बीच का जो land है उसकी हिसाब से वहाँ पे rural settlement देखने को मिलते है ठीक है तो middle गंगा plane में जो rural settlement है वो किस पे depend है allowable जो morphology है उस पे dependent है वहाँ की जो population ठीक है तो गंगा और जो rural settlement आपको देखने मिलेंगे वो हमारा गंगा और घागरा की जो valleys है उसके बीच में rural settlement ज्यादे देखने मिलते है और यहाँ पे linear settlement गंडक जो river है उसमें आपको linear settlement देखने मिलते है ठीक है जो गंडग river flow हो रही है उसमें अब linear settlement वहाँ पर human settlement देखने मिल रही है गंडग किनारे के आसपास और जो dispersed settlement है वो हमारा चंपारण वाला जो एरिया है मिडल गंगा के चंपारण वाला जो एरिया है वहाँ पर बहुत ही dispersed वहाँ पर settlement देखने मिलते है रूरल settlement और जो settlement का अब चलते हैं दोस्तों तीसरा के जो c question है यहाँ पर पुछा है right and critical note on the criteria for defining town is adopted by census of India भारतिय जन्गर्ना विभाग के द्वारा नगर को परिभासित करने के लिए अपनाए गए मांड दंडो पर आलोचनात्मक क्रिप्डिक कीजिए दोस्तों census आप इंडिया की बात करें तो यहाँ पर जो town की demarkation या defining है वो दो तरह से town को major तरह से define किया गया है एक है statutory town जो state government दवरा notify की गए है जहाँ पर corporation चल रहे है ठीक है और जहाँ पर municipal जो corporation हो चल रहे है और notified area है वो हमारे statutory town में आऊ गया दूसरा है दोस्तों census town census town उस town को बोलते हैं जहाँ पर state government द्वारा या कोई भी notify नहीं किया है टाउन को लेकिन एक definition की तोर पर वो टाउन है क्यों क्योंकि वहाँ पर 5000 से ज़्यादा population है पला criteria है दूसरा 75% जो male population है ठीक यहाँ पर ध्यान रखिए कि male population 75% जो male population है वो non agriculture activity में हो रही है और जो density है वो आप देशते हो 4000 person per square kilometer density है इस सारे criteria फुलफिल हो रहे हैं तो हमारा वो town में कहलाएगा एज़ पर census of India लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको आलो चनात्मक यहाँ पर पूछा है यहाँ पर आपको जो इनकी जो criteria है उसको यहाँ पर crit size भी करना है देखो crit size आप कर सकते हो कि 5000 जो population है यहाँ पर area को यहाँ पर define क्या है कितने area में 5000 population होनी चाहिए ठीक है यह बहुत बड़ी village है यह बहुत छोटी village है उसमे 5000 people लोग रह रहे हैं यह 5000 नहीं रहे हैं बहुत छोटी village है वहाँ पर 5000 से ज्यादा 5000 से कम यह वहाँ पर settlement है तो आप बोड़ सकते हो ताउन न तो टाउन हो सकते हैं तो इसको आप क्रिट्साइज कर सकते हो 5000 वाला जो criteria है इसको आप 75% male population ठीक है यहाँ पर human क्यों यहाँ जोड़ा नहीं किया है तो यहाँ आप बोल सेते हो यहाँ डिस्क्रिमनेशन हो रहा है एक दरस से किया मेल जो population 75% non agriculture field में involved होने चीए इसको आप क्रिट्साइज कर सकते हो इसके लाब पर डेंस्टी वाले पर क्रिट्साइज कर सकते हो कि 400 जो डेंस्टी का criteria है उसको आप क्रिट्साइज कर सकते हो ठीक है तो इस तरह से यहाँ पर अलोचनधम, टिपडिडिए आप कर सकते हो जो census आप इंडिया की जो definition है उसके लिए यह रहा दोस्तों तीसरा question अब section 1 का ही चाथा question यहाप चलते हैं तो चाथा question मैं दोस्तों पुछा है कि critical exam the concept of smart village आपने smart town के बारे में सुना होगा लेकिन smart village का भी यहाँ पे concept आया था दोस्तों 2015 में ठीक है 2015 में smart village का concept आया था और first phase में 300 smart village को भी यहाँ पे बनाने का डेवलप करने का एक criteria government ने उठाया था और जो basic जो criteria थे smart village बनाने का वहाँ पे education को facilities प्रवाइट करने के लिए health care facility प्रवाइट करने के लिए environmental care के लिए और वहाँ पे employment generate करने के लिए यह सारे facilities वहाँ प्रवाइट करेंगे तो हमारा वहाँ गया जागा smart village हो जाएगा लेकिए यहाँ पे दोस्तों critically examine करने को बला है क्या smart village की जो concept लाए गया था क्या उस successful हुआ है दोस्तों आप बोल से तो बहुत हद था कि आप success नहीं मिला हुआ है क्योंकि इसके बहुत सारे fundamentals आप यहाँ पे जो गरबडिया है वो भी आप बोल सकते हों जैसे यहाँ पे education की बात की गई है लेकिए education आप smart education कैसे करोगे जब वहाँ पे smart या digital education नहीं होगी अब digital education के लिए आपको IT infrastructure होनी चाहिए यानि वहाँ पे internet की connectivity होनी चाहिए फाइबर optics केबल हर गाओं में यहाँ पे होनी चाहिए यदि यही basic चीज़ की कमी है आप smart education कैसे करोगे health care की facilities में भी दोस्तो वही है doctor की कमी है इसके लाव कोई भी doctor वहाँ पे रहना नहीं चाहता क्यों क्योंकि वहाँ पे infrastructure basic जो infrastructure की कमी है तो वहाँ पे health care की facilities कैसे provide करोगे तो कुछ यहाँ पे basic fundamental जो गरबडिया है उसको यहाँ पे आप examine कर सकते हो ठीक है इस question में दोस्तो अगला चौथा का B हम दो देखते हैं through light on the role of India in establishing cooperation and peace in South Asian region दच्छिण ACI प्रदेश में सहयोग युम सांती सहबित करने में भारत की भूमका पर प्रकास डालिए दोस्तो यह आप logically कैसे इसको आप लिखोगे यह थोड़ा सा अबड़ से यहाँ पे tricky question है क्योंकि ऐसा आरोप लगाया आता है कि इंडिया यहाँ बिग ब्रदर का रोल करता है South Asia में और जो सार्क जो अपना cooperation है उस वो अभी तक हमारा 2-4 साल से ठपड़ा हुआ है कोई भी यहाँ पे बहुत बार सरकार गिराने कोशिस की की है यहाँ पे इंडिया ने अच्छा positive role यहाँ पे निभाया है इसके लाँ आप देखो कि सिरलंका में जो बहुत सारे बोल सकते हो कि वहाँ पे internal जो सांती है उसको इंटरनल जो सांती है उसको वहाँ पे इस्थापित करने के लिए positive role इंडिया ने अधकिये हैं इसके लाँ मालदीव में भी इंडिया ने positive role यहाँ पे इस्थापित किया है तो कुछ रहते पोजिटीव यहाँ पे देख सकते हो लेकि इंडिया पाकिस्तान और यहाँ पे जो dispute जीश तरह चल रहा है उसमें आप बोल सकते हो इंडि यहां पर positive role यहां पर देख सकते हो ठीक है यह दोस्तों यह हमारा tricky question है इसको आप अपने according आप इसको adapt कर सकते थे ठीक है दोस्ती इसको चवथा का आप C देखते हैं write a short notes on unity in diversity of Indian context भारती संदर में विविता M1 पर संचिप्त ठिपड़ी लिखिए दोस्तों यहां पर बिविता M1 यह हमारा geographic question है तो आप यहां पर लिखोगे culture भी geographic part है लेकिन बहुत हथ तक यहां पर geographic वाली terms है वो आपको maintain करने पड़ेगी तो यहां पर आप बताऊगे कि मांसून एक बॉन्डिंग मांसून एक बॉन्डिंग है जो हमारा community परदान करता है इसके लाए हिमालया भी हमारा बॉर्ण के काम करता है जो तीनु तरब से C जो घिर हुए है वो भी हमारा बॉन्डिंग के काम करते हैं यहां पर जो agriculture है मां unity का काम करता है तो एक कुछ यहाँ पर unity का terms आप लिख सकते हैं और वैसे तो यहाँ पर बहुत सारे diversity culture की diversity पाई जाती है फिर हमारा इंडिया एक है ठीक है तो बहुत सारे यहाँ पर culture में difference पाई जाते हैं और मांसून एक यहाँ पर एक major climate है इसके लाँ भी बहुत सारे climate के variation पाई जाते हैं फिर भी हमारा unity है ऐसा कुछ इस question में आप adapt कर सकते हो इस question को ठीक है त्यारा दोस्तों चाथा question अब जलते हैं पर section B section B यानि कि total overall पाँचवा question देखे तो यहाँ पर पूछा है discuss the salient feature of Indian agriculture इंडियन agriculture की salient feature पूछा है दोस्तों इंडियन agriculture आप देखोगे तो मांसून पर dependent होता है ठीक है पहला characteristic है इसके लाँ आप देखोगे तो यहाँ पर 80 परसेंट जो population है लगव में क्या agriculture पर dependent है यानि major population का जो livelihood है वो हमारे अग्रिकल्चर पर dependent है फिर देखोगे यहाँ पर जो इंडियन agriculture है labor intensive intensive है यानि labor के द्वारा agriculture की जाती है जाता तर यहाँ पर mechanized का ज्यादा यूज नहीं किया जता है और low production होता है इंडिया के जो एक्रिकल्चर है तो बहुत ही कम है चाइना से compare करोगे तो ठीक है तो low production है यहाँ पर और जो land की size है small size है लेंड की ती सारे characteristics का अब लिख सकते हो इंडियन agriculture का अब दोस्तों अगला question चलते है पांच बाक बी यहाँ पर what is the agroclimatic region divide India into agroclimatic region and give an brief account of any two region दोस्तों agroclimatic region इंडिया में divide की है land use के लिए इसको भी हम लोग YouTube पे बहुत ही अच्छे से detail में study की हुए है तो land use के लिए agro ecological region में इंडिया को डिवाइड किया गया और 20 यहाँ पर 20 major agro ecological region में divide किया गया है और इसको आप map की साहता से आपको पढ़ेगा कि 20 जो agro ecological region है वो कहां कहां पर है उनका नाम भी देना है और बाद में यहाँ पर दो agro ecological region है उसका यहाँ पर description देना है ठीक है इस question को आप अच्छे से attempt कर सकते हूं फिर दोस्तों यहाँ पर पांचवा कर सी यहाँ पर पूछा है कि बीगत 50 वर्सों में बीगत 50 वर्सों में क्रिसी की आधुनी करार पर संचिप्त डिपडी लिखिये write a short notes on modernization of Indian agriculture in the last 50 years दोस्तों यहाँ पर इंडिया की agriculture की modernization की बात करें तो आप देशके तो यहाँ पर जो chemical fertilizer का हम लोग last 50 years में बहुत जादा modern जो techniques हैं जैसे drip irrigation, sprinkle irrigation, irrigation की facilities को हमने बढ़ा रखा है तो हम agriculture के यहाँ पर modernize कर रहे हैं ठीक है तो पचास वर्सों में हम लोगे इतने सारे modernization किये इसको आप यहाँ पर mention कर सकते हैं इस question के answer में दूस्त अब छठा के विशन चलते हैं छठा के एक की बात करते हैं यहाँ पुछा है कि through light on the regional distribution and utilization pattern of coal in India भारत में कोयला की प्रादिसिक बीतरण एवं उसके उपयोग प्रतिरूप पर प्रकास डालिए दूस्तो कोयला की बीतरण की बात करें तो ज्यादातर कोयला आपको जो नॉस्तं इस्टन चोटन पेनिसलर इंडिया है वहां पे मिलेंगे यानि की जहारखंड से सटे जो राть जहारखंड हो गया विहार सार गया, वेष्ट बंगाल हो गया, Mp हो गया, 36 काड़ हो सहगा और यहां पे அवं पर आपको जायातर रहना है अधार प्रोगका कोने मिलते हैं थिक है यदि Sowas a звуч of course by घुझाओं पर यहां पर आप ऐसे कुछ यहां पर लिख सकते हैं फिर दोस्तों यहां पर छठा का बी पूछा है what is the multi-purpose river valleys project how far it has been successful it bringing economic prosperity in any area बहुत देसी नदी घाटी परयुजना क्या है किसी छेतर में आर्थिक सम्रुदी लाने में यह किस सीमा तक सफल रही है दोस्तों बहुत देसी नदी घाटी परयुजना की बात करें तो यहां पर डैम की बात कर रहा है देखो डैम countless purpose डैम होते हैं agriculture के लिए बनाआ जाते हैं और बनाजाते हैं ग्राउंड वाडर को recharge करने के लिए बनाजाते है तो काफी कूछ यहां पर major purpose होता फिसिंग बनाजाते लिए इसके लिए आप देश हैते हो यहां पे जो inland waterways होती हैं उसके लिए बना जाता है मल्टी परपज यह होती है यही मारा मल्टी परपज नदी घाटी परविजना है यही आप देखो कि किसी चेतर में आर्धिक सम्रीदी लाने के लिए किसी मां तक सफल रही है तो आप जारकंड में देख लो यहाँ पर दामोदर नद हच्छी साबित हो इसके लाओ आप देख सकते हो महानादी में जो परविजना है वहाँ पर पहले उड़ीसा में बहुत जादा फ्लड आते थे उसको भी रोकने में काफी हद तक सफल रही है तो बोल सकते हो कि जिस रिजन में बहुत दिसी नदी घाटी परविजना मनाई यहां पर आर्थिक सम्रीदी लाने में बहुत हद तक सफल रही है लेकि कुछ आप लिमिंटेशन को भी यहां पर मेंशन आप कर सकते हैं यहां दोस्तों चट्था के भी अब चट्था का सी में आपसे पूछा है कर राइट ए सौर्ट नोट्स अन इनर्जी क्राइसिस एन अल क्राइसिस के बात कर इंडिया में तो नोट्स नेपσα पर डर लगा रहाता है वो हमेशा वहां पर इनस्टेबिल्टि बनी रहती है इससे चलते हैं हमारे एनर्जी क्राइसिस यहां पर अक्सर यहां पर डर बना रहता है इसके लिए alternative energy आप देख सकते हो कि alternative energy के लिए हम यहां पर solar power winds generation और यहां पर अलग लग जो renewable resources हैं उसको यहां पर हम ला रहे हैं लेकि फिर भी आप देख सकते हो solar energy की तोर पर हम battery जो है lithium-ion battery की जो tools है जो भी उसमें equipment बनाए उसमें जो हम लगते हैं, raw material लगते हैं वह ciao चाईदद से इंपोर्ट करते हैं, तब पर हमारे energy जो security है, यहां पर crisis हो सकते हैं, तो कुछ यहां पर alternative में आप रहेंप लिख सकते हो ठीक है तो energy crisis के बारे में आप लिख सकते हो है यहां पर history आप energy crisis यहां आपको पता होगा कि india में कर सकते हैं सात्वा में आपसे पुछा है यह में साथ की यह में पुछा है एक्स्प्लेन दा डिस्टिविशन पैटर्न आफ आइरन एंड इस्टिल इंडर्श्टी इन इस्टर्ण इंडिया विद रिप्सेंज टू इट्स लोकेशनल फैक्टर पूरवी भारत में लोह और इ उनके अस्थानी करण कारको के संदर में ब्याख्या किजिए दोस्तों यहां पर आपको इस्टिल इंडर्श्टि की बात करोगे तो आपको इस्टर्न इंडिया में ज्यादा देखने मिलेंगे नौर्थ इस्टर्न पेनिसलन इंडिया में ज्यादा देखने मिलेंगे खासक पर इस्टिल इन्डेस्ट्री इसलिए लगा जाती है क्योंकि उसको जो रो मटेरियल को जो ट्रांस्पोर्टेशन कौस्ट होती है वह हमको लाने में बहुत ही कम पड़ता है आप वेवर की जो इन्डेस्ट्री लोकेशन थिवरी है उसको आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं इसका एक्जांपल भी देख सकते हो कि जारखंड में आप देखोगे तो बोकारोक इस्टिल प्लांट है इसके लाब आप देखोगे उडिसा में तो राउर के लिए इस्टिल प्लांट है एमपी में भिलाई इस्टिल प्लांट है वेस्ट बंकाले में दुरगापूर इस् ठीक है तो अब चलते हैं दोस्तों सात्मा के बी सात्मा के बी में आपसे पुछा है थ्रू लाइट ऑन दे ग्रोथ डेवलपमेंट एंड डिश्टिबिशन पैटर्न आप रेलवेज इन इंडिया दोस्तों इस क्रिशन को हम ने अभी हम लोग डिसकस नहीं किया है तो रेलव के यहां पर सी पुछा है राइट ए सॉर्ट नोट ऑन गोल्डेन क्वाडिल क्वाडिलेटल इसकीम इन इंडिया भारत में स्वाडिम चैतरभूज योजना पर एक संचिप टिपडि लिखे दोस्तों इहां पर हाइवेज जो कनेक्ट हो रहे हैं जो किये गया है आपको आपने पढ़ा होगा अब आठवा चलते हैं पुछा है प्रिपेर दा आउटलाइन फॉर प्लानिंग आप मेट्रो पॉलिटन सिटी मेट्रो महानगर की योजना पर एक रूप रेखा त्यार कीजिए दोस्तों महानगर योजना जो मेट्रो पॉलिटन जो सिटी है उसकी प प्लानिंग को हम लोग एक विस्तार रूप में हम लोग अलग से इसको वीडियो में हम लोग डिसक्स करने वाले हैं दोस्तों आठवा के भी यहां पूछा हाइलेट्स द प्रोस्पेक्ट और प्रॉलम एस्सेटीव विट वाटर ट्रांसपोर्ट इन नॉर्थ इंडिया द जोड़ी समस्याओं संभावना समस्याओं को चिन्हां की किजिए तहां पर दोस्तों आप बोल सकते हैं नौर्थ इंडिया जो रिवर हैं उसमें बहुत ज्यादा इरोजिनल या शिल्ट की मात्रा पाए जाती है जो वाटर की ट्रांसपोर्ट में हेल्फुल नहीं होती है यहां पर पेरिनियल इन नेचर वाटर की पाए जाती है लेकिन आप देखो वाटर की डेप्थ भी कमी हो रही है क्योंकि बहुत सारे डैम बना गया है तो इसको कुछ आप ऐसे एटेंप्ट इसको कर सकते हैं ठीक है तो आठवा के यहां पर सी यानि लास्ट के उसन पुछ इसके लिए कोई भी रिसॉस को डिपलीशन नहों यानिक बचा के अभी करेंट करें और साथ-साथ अभी कि जो जो एकोनोमिक है उसको इहां पर पॉलोशन या एकोनोमिक जो डिपलीशन है उसको ना करें ठीक है ऐसा कुछ डेवलेप्ट करते हैं उसमें हम देखते हैं कि जो people यानि society का भी ध्यान रखते हैं और यहां पर development का भी ध्यान रखते हैं, economic का भी ध्यान रखते हैं और साथ साथ ecosystem का भी ध्यान रखते हैं, तो economic ecosystem people दोनों का ध्यान रखते हुए यहां पर sustainable development करते हैं, ऐसा कुछ यहां पर संचिर्प्रिप्डी आप यहां पर लेख सकते ह तो यह रहां दोस्तों यहां पर UPPCS 2019 में जो जिग्राफी पेपर टू का जो क्योंस पूछे गए थे उसका एनलिसिस तो इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट एनलिसिस देखे कि क्या क्योंस पूछे गए थे और साथ-साथ किस तरह से यहां पर आंसर इसको देने थे सब अच्छा लगा होगा तो प्लीज आप कमेंट करके हमें जरूर बताईए वीडियो कैसे लगा कुछ सजेस्ट है या नहीं करना चाते हैं वो भी हमें सजेस्टन भी दे सकते हैं इस कमेंट के माध्यम से तो आज के लिए बस दिनाए दोस्तों थेंक्यू पर वाचिंग मिलत अगले वीडियो में ने टोपिक साथ थैंक्यू